हेलो सेवेंथ क्लास स्टूडेंट्स, एक शॉट पे एक मार्क्स पक्का। और नया सवाल आप लोगों के सामने ये रहा Chapter Ratio से। ये कह रहा है कि अगर x is to y की वैल्यू आपको पता है, देखिए x बाय y की वैल्यू अगर आपको पता है थ्री बाय फोर है, तो मैं यहां से कह सकता हूं कि x की वैल्यू होगी थ्री वाई बाय फोर। उठाइए इस वैल्यू को और आप सब्सटीट्यूट कर दीजिए जो जिसका आपसे रेशियो पूछा है seven x plus three y upon seven x minus three y में। और जब आप इसमें x की वैल्यू डालेंगे तो आपको एक फ्रैक्शन मिलेगा, वो मिलेगा इलेवन बाय थ्री का। तो इसका मतलब आपको आंसर है यहां पर जो मिला वो है सी इलेवन इज टू थ्री। मिलते हैं नए सवाल में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखो। Bye and take care.